हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Moto G eighty two five G में और iQOO Z five five G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से, मोटो में है six point six inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। आईकू की डिस्प्ले है six point sixty seven inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है। दोनों में ही आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश मिल जाता है और डिस्प्ले क्वालिटी में मोटो बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो मोटो का है स्नैपड्रैगन का six ninety five, C P U है two point two gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ उन्नीस का। आईकू का प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का seven seventy eight G five G का, सी पी यू है two point five gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में आईकू बेस्ट है। बैक कैमरा की बात की जाए तो दोनों का है ट्रिपल, मोटो का है मेन कैमरा पचास का, आईकू का है मेन कैमरा सिक्सटी फोर का। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं, दोनों का सेम है, सोलह पिक्सल का मिल जाता है पंच होल कैमरे के साथ में। बैटरी लाइफ की बात की जाए दोनों में सेम ही पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए तो मोटो में है थर्टी थ्री वाट, आईको में है फोर्टी फोर वाट। दोनों में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिलता है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। दोनों में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती। दोनों की है वारंटी एक साल की। कनेक्टिविटी है दोनों में फाइव जी की। रैम की बात की जाए दोनों में सेम है छः जी बी और आठ जी बी की। मेमोरी की बात की जाए तो मोटो में एक सौ अठाईस जी बी की, आईको में एक सौ अठाईस जी बी और दो सौ छप्पन जी बी की। और मोटो में एंड्रॉइड ट्वेल्व, आईको में एंड्रॉइड इलेवन है। प्राइस की बात की जाए मोटो का है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, आईकू का है तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपको एमोलेड डिस्प्ले लेनी है तो आप मोटो के साथ जा सकते हो, नहीं तो आप आईकू का स्मार्टफोन भी ले सकते हो।